तो मेरी बातें कई लोगों को बुरी लग सकती है, बट हम यहाँ पर सच कहेंगे। मैं हूँ आपका दोस्त नवी और यहाँ पर बात करने वाले हैं California Software के बारे में। ये स्टॉक में आज आपको बीस परसेंट की तेज़ी दिखाई देगी, लेकिन आप कुछ भी कीजिए, इसके ऊपर कोई भी न्यूज़ नहीं है, कोई भी अपडेट नहीं है। तो इस स्टॉक को ऑलरेडी कई बार मैनिपुलेट किया जा चुका है। यहाँ पर अगर बात करें, आज बीस परसेंट की तेज़ी है, पिछले पाँच दिनों में पच्चीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, एक मंथ में तैंतीस परसेंट के रिटर्न, छः मंथ में चौदह परसेंट के रिटर्न। पर्सनली मुझे भी ऐसे शेयर काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि स्टॉक काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल जाते हैं। इन्वेस्टमेंट करके छोड़ दो, इन केस कभी स्टॉक में हल्की फुल्की भी तेज़ी आती है तो लोग रिटेल इन्वेस्टर और ज़्यादा बाइंग करके स्टॉक को और ज़्यादा पुश करते हैं। यहाँ पर पिछले एक साल में स्टॉक ने बारह से तेरह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं और मैक्स चार्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ऑलरेडी स्टॉक को यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर मैनिपुलेट किया जा चुका है। तो ऑलरेडी जो स्टॉक ट्वेंटी ट्वेंटी में अराउंड ग्यारह रुपये के पास था वो पंप करके इकतालीस पैंतालीस रुपये तक गया और दो हज़ार सतारह में जो स्टॉक पाँच रुपये तक था वो पंप करके सौ रुपये तक भी गया। तो आप यहाँ से सभी चीज़ों को समझ सकते हैं। अगर फाइनेंशियल्स की बात करें तो देखिए कंपनी का रेवेन्यू सिर्फ वन परसेंट इंक्रीज़ हुआ, net income eighty four percent down हुई, D T P S eighty two percent down हुआ, net profit margin eighty four percent down हुआ, operating income ninety one percent down हुई। और अगर कंपनी की बात करें तो कंपनी में ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक सिर्फ पंद्रह लोग काम करते थे, जबकि कंपनी नाइनटीन नाइन्टी टू से फाउंडेड है, तो कंपनी हम लोगों से काफ़ी ज़्यादा पुरानी है। शायद जो लोग मेरी वीडियो देखते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, उनके टाइम की वीडियो जब उनका बर्थ हुआ था तब से वीडियो, तब से ये कंपनी वर्क कर रही है। अब कंपनी के फंडामेंटल भी देख लेते हैं। तो कंपनी देखिए अट्ठाईस करोड़ की है, छोटी कंपनी है। Return on capital employed one है, बहुत ही ज़्यादा पुअर है। रिटर्न ऑन इक्विटी टू के अराउंड है, अगेन बहुत ज़्यादा पुअर है। सात करोड़ का कंपनी के ऊपर कर्जा है, रिजर्व में कंपनी के पास कुछ नहीं है, नेगेटिव है। प्रमोटर होल्डिंग थर्टी फाइव परसेंट है। यहाँ पर किसी भी एफ आईज और डी एस ने पैसा नहीं लगाया है। इंडस्ट्री भी थर्टी नाइन का है और यहाँ पर बुक वैल्यू कंपनी के साथ की है। अगर मैं पूरा समअप भी करूँ तब भी मुझे यहाँ पर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं लगती जिसकी वजह से मैं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए मुझे। आज हैवी वॉल्यूम हुआ। अब मैं आपको दिखाता हूँ इनका टेक्निकल चार्ट्स। यहाँ पर अगर हम चार्ट के ऊपर आते हैं तो आप एक चीज़ देखिए कि आज के दिन जो इतनी बड़ी यहाँ पर कैंडल दो दिखाई दे रही हैं, उसके पीछे रीज़न है वॉल्यूम, और वॉल्यूम भी बहुत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ टू फोर्टी फाइव के का वॉल्यूम है। और इतने में ही आप देख सकते हैं कि स्टॉक ने आपको बीस परसेंट का जंप दिखा दिया, जो कि प्रैक्टिकली सही नहीं है। अगर हम यहाँ पर जूम आउट भी करें तो अगर किसी के पास अच्छा खासा पैसा पड़ा हुआ है वो आराम से इस शेयर को मैनिपुलेट कर सकता है। तो इस शेयर से थोड़ा सा बच के रहिए। नो डाउट अगर आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है या फिर अगर आप करने के बारे में सोच रहे हैं तो एज ए गैम्बलिंग हल्का फुल्का पैसा लगाया जा सकता है, यहाँ से अच्छे रिटर्न बनेंगे। लेकिन स्टॉक बहुत ज़्यादा रिस्की है तो बड़ा पैसा लगाना मेरे हिसाब से गलत रहेगा। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है इसके बाद तो कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपको अच्छी एडवाइस दें।